मैंने Tribal India TV को सब्सक्राइब किया है। आपने किया क्या? अगर नहीं किया तो कीजिए ना।
आदिवासी समाज से अपील है कि सोच बदले तभी समाज बदलेगा।
नारायण उरांव जी, Tribal India TV में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जोहार।
जोहार।
सबसे पहले तो ये बताइए कि हाल ही के दिनों में केंद्रीय सरना समिति भारत का पुनर्गठन किया गया है, क्या उद्देश्य क्या है इसके पीछे?
अ, सबसे पहले मैं आपका भी अभिवादन करना चाहूँगा, आपको जोहार करना चाहूँगा। और विगत 25 फरवरी को केंद्रीय सरना समिति भारत का पुनर्गठन हुआ। पूर्व में मैं केंद्रीय सरना समिति का अध्यक्ष था। उसके बाद अंतिम वर्ष में, जो कार्यकाल का अंतिम वर्ष था, उसमें हम लोगों ने एक प्रस्ताव लाया। चूँकि इसका जिन्होंने गठन किया था वो पूरे भारतवर्ष के लिए इसका गठन किया गया था, लेकिन जो हम लोगों ने देखा कि ये सिर्फ रांची में ही सीमित रह गया। हम लोगों ने कई क्षेत्रों में कार्य करते करते हम लोग एक विचार बनाए और हम लोगों ने ये तय किया कि इसे पूरे भारत में हम लोग को लाना चाहिए और पूरे भारत में हम लोग को आदिवासी समाज के लिए काम करना चाहिए। और हम लोगों ने प्रस्ताव में लाया कि केंद्रीय सरना समिति में भारत जोड़ के उसको केंद्रीय सरना समिति भारत किया गया। और कार्यकाल समाप्ति के पश्चात 2024 के फरवरी 25 तारीख को पुनर्गठन इसकी हुई, जिसमें सबों ने सर्वसम्मति से मुझे पुनः अध्यक्ष का पदभार दिया है। और इसे मैं सहर्ष स्वीकार करते हुए मैं समाज में एक संदेश देने का काम किया। और आज के समय के अनुसार मैं सबों को समिति के माध्यम से ये संदेश देने का काम किया कि हम सभी क्षेत्र में जो ज़रूरी है वर्तमान समय में, उस क्षेत्रों में काम करने का प्रयास करेंगे।
आदिवासी समाज की संस्कृति, अपनी परंपरा, अपनी धरोहर है, उनकी जीवन शैली भी अलग है, लेकिन इस विकास के दौड़ में आदिवासी समाज जो गांव घर में रहते हैं, सुदूरवर्ती क्षेत्र में रहते हैं, जहां शिक्षा स्वास्थ्य की बहुत जरूरी है, उसको लेकर किस तरह से काम करेंगे?
ज़रूर, मैं आदिवासी समाज से मैं बिलोंग करता हूँ और आदिवासी समाज की अपनी परंपरा है, अपनी संस्कृति है, कई तरह के धरोहर हैं, कई तरह के पर्व त्यौहार हैं, वो अपने जगह में है, वो तो वो चलता ही रहेगा। लेकिन वर्तमान समय में जो ज़रूरी है, सबसे बड़ी चीज़ है, हम लोग बोलते हैं कि हथियार, किसी क्षेत्र की लड़ाई के लिए हथियार की ज़रूरी होती है। और जैसे बॉर्डर में अगर सैनिक लड़ाई करते हैं तो बिना राइ-, राइफल के लड़ाई नहीं लड़ सकते। उसी तरह समाज को अगर हम विकास की ओर ले जाना चाहते हैं, हम चाहेंगे कि हमारे बच्चे शिक्षित हों और हर क्षेत्र में उनका भागीदारी हो, तो इसके लिए हमें शिक्षा के क्षेत्र में काम करना होगा, तभी हम अपने समाज को विकास की धारा में ले जा सकते हैं। और इसके लिए हम लोगों ने समिति पुनर्गठन के पश्चात हम लोगों ने तय किया कि समिति हर क्षेत्र में काम करेगी, जिसके लिए हम लोगों ने अलग अलग विंग तैयार किया। केंद्रीय सरना समिति भारत है, जो पूरे देश में सरना समाज, सरना आदिवासी के लोगों को जोड़ने का काम करेगा। इसके साथ साथ जो हमारा परंपरा संस्कृति है, धरोहर है, इसको कैसे हम लोग अक्षुण्ण बनाए रखेंगे, कैसे इस तमाम तरह की व्यवस्थाओं को निर्बाध रूप से संचालित करेंगे, इस पर तो काम होगा ही। लेकिन हम लोग अभी समिति के माध्यम से हम लोग ये तय किए हैं कि कम से कम प्रखंड स्तर पे एक कार्यालय हम लोग का होगा, जिसमें हम लोग देखेंगे शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कि कितने बच्चे आज एजुकेशन के क्षेत्र में आगे आए हैं, कितने लोग शिक्षा के क्षेत्र में जा रहे हैं, बच्चे स्कूल जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, कितने बच्चे छोड़ दिए हैं, इसका हम लोग एक सर्वे करेंगे और हम लोग प्रयास करेंगे कि सभी बच्चे हमारे समाज के लोग शिक्षित हो। इसके लिए हम लोग सर्वे करके जो बच्चे छोड़ दिए पढ़ाई, उनको भी हम पुनः शिक्षा में लाने का काम करेंगे।
गांव घर में जो सुदूरवर्ती इलाकों में रहते हैं, कई ऐसी जनजातियां हैं, हैं तो सभी ट्राइबल आदिवासी ही, लेकिन कई जनजातियां हैं, कई तरह के उनके साथ में बुनियादी सुविधाओं का अभाव भी है। सरकारी योजनाओं को अगर छोड़ दें तो उनके पास कुछ खास रोजगार नहीं होता है। कई बेटियां ऐसी हैं जिनका बाल विवाह कर दिया जाता है, उनके भविष्य जो हैं अंधकार में चले जाते हैं। तो उनको शिक्षित करना, उनके माता पिताओं को शिक्षित करना, जागरूक करना, कैसे इस लड़ाई को लड़ेंगे, कैसे उन तक पहुंच?
बिल्कुल, ये आपका सवाल सही है, चुनौतीपूर्ण भी है, लेकिन हर कुछ मुश्किल हो सकता है लेकिन नामुमकिन नहीं है। इस पे हम लोग खरा उतरने का काम करेंगे और निश्चित रूप से दूर दराज क्षेत्र में सही में सुविधा की कमी है। कई लोग बीमार होते हैं तो स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी दूर होने के कारण उसका सही समय में इलाज नहीं हो पाता है, जिसके कारण कई घटनाएं भी हम लोगों को देखने के लिए मिलती है। और हम लोग प्रयास करेंगे कि उस क्षेत्र में समिति के माध्यम से आज हम लोगों ने शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, जैसे केंद्रीय सरना समिति को जिन्होंने बनाया एक दूरदर्शी सोच के तहत, उनका पहला यही प्रयास था जब उन्होंने अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद का गठन किया। हम नाम लेना चाहेंगे महामानव बाबा पंखराज साहब कार्तिक उरांव, जिन्होंने जब उनको भारत लाया गया तो उन्होंने देखा कि हमारा समाज का जो शिक्षा का स्तर है काफ़ी दयनीय है, काफ़ी नीचे गिरा हुआ है। उसी सोच को बढ़ाते हुए उन्होंने परिषद का गठन किया था और करीब देश के इक्कीस राज्यों में उन्होंने परिषद का गठन किया और करीबन सत्तर से बहत्तर स्कूल कॉलेज की स्थापना की थी, जो वर्तमान समय में आज शिथिल सा हो गया है और शिक्षा के क्षेत्र में हम लोग काफ़ी पिछड़े हुए नजर आते हैं। तो आज समिति के माध्यम से हम लोग चाहते हैं और ये हम लोगों ने चाहते कि हम लोग प्रयास कर दिए, इसमें काम शुरू कर दिए हैं कि हम लोग हर क्षेत्र में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए स्कूल की हम लोग स्थापना करेंगे। हो सकता है कहीं हम लोग नर्सिंग का भी कॉलेज का भी स्थापना करें, कहीं बीएड कॉलेज का, लेकिन हम लोग इसमें रोजगार को भी देख रहे हैं। हमारे लोग अगर हम जानते हैं कि स्कूल खोलेंगे तो वहाँ टीचर की ज़रूरी होगी, तो टीचर वैसे लोगों को लाएंगे जो लोग बीएड करके नेट करके अपने घरों में हैं, उनको आज नौकरी नहीं मिल रहा है, तो सबसे पहले प्राथमिकता हम लोग उसको देंगे, वो लोग आके पढ़ाएंगे। ऐसा नहीं कि वो उनके पास शैली नहीं है पढ़ाने का, तेज़ तरार नहीं। हम लोग चाहेंगे कि बच्चा को पढ़ाने के लिए तेज़ तरार शिक्षक हो जो अच्छा शिक्षा दे पाए, वैसे लोगों को हम लोग उस स्कूल में भी बहाल करने का काम करेंगे जो सही शिक्षा दे पाएंगे। और उस स्कूल में जो हमारा पारंपरिक चीज़ है, मेरी जो भाषा है, हम लोग भाषा की पढ़ाई का भी वहाँ हम लोग पहल करेंगे। और उसी स्कूल के माध्यम से एक क्लास ऐसा भी होगा जहाँ मेरा पारंपरिक गीत जो पुरखों ने बनाया है उस चीज़ को हम लोग वहाँ लाने का काम करेंगे ताकि वो पीढ़ी दर पीढ़ी जीवित रहे।
झारखंड की ही बात करेंगे तो कई सारी संगठन है जो आदिवासियों के हितैषी बताते हैं और सभी आदिवासी मुद्दे को लेकर ही बात करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो राजनीतिक गलियारे में घुस जाते हैं, कहीं और जाकर बैठ जाते हैं। तो ऐसे में आदिवासी समाज जो है ठगे जाते हैं, कोई उनको नहीं लगता कि उनके हक की लड़ाई लड़ रहा है, उनके अधिकार की बात कर रहा है। तो सबसे बड़ी बात यह होगी कि उनका विश्वास जीतना, उनके बीच में जाकर काम करना, न कि उनको चीट करना। एक तरह से कहीं ना कहीं आदिवासी समाज फंस जा रहे हैं वैसे लोगों के बीच में, वैसे संगठन के बीच में। तो कैसे उनको एकजुट करेंगे, गोलबंद करेंगे और इन चुनौतियों का सामना करते हुए आगे की ओर बढ़ेंगे?
ये काफ़ी चुनौतीपूर्ण है, लेकिन मैं इसे सहज स्वीकार करता हूँ। और मैं अपने तरफ से मैं कहना चाहूँगा, जो जिम्मेवारी मुझे समाज की ओर से दी गई है उस उसी पे ही मैं काम करूँगा। मैं राजनीति क्षेत्र में जाना नहीं चाहता हूँ, लेकिन राजनीति से दूर नहीं हूँ। आज राजनीति में कई लोग जा रहे हैं, लेकिन वो उनकी मंशा है। हमें जो जिम्मेवारी दी गई है कि आपको समाज को कैसे सुव्यवस्थित करना है, कैसे उसको रोजगार के क्षेत्र में लाना है, इस क्षेत्र में हम लोग काम जरूर करेंगे। वो कमेटी जो भी है, जो भी अगुआ है, मैं उनका विरोधी नहीं हूँ, अपने क्षेत्र में कार्य करें, लेकिन केंद्रीय सरना समिति भारत जो सोच से आगे बढ़ेगा, ये शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार के क्षेत्र में काम करेगा। और निश्चित रूप से हम तमाम वैसे अगुवाओं को लाना चाहेंगे जो समाज के लिए कार्य करें, जो दिन रात समाज को समय दे, ताकि समाज कैसे मेरा आगे बढ़ेगा, कैसे समाज के बच्चे शिक्षित होंगे, कैसे हम रोजगार का सृजन करेंगे, कैसे हमारे लोग मजबूत होंगे, आर्थिक मजबूती उसकी कैसे होगी, इस पे भी समिति काम कार्य करने के लिए आज बाध्य है और इस पे अपना कदम बढ़ा चुकी है। इस पे हम लोग जल्द ही एक बैठक करके हम लोग पूरा साल भर का एजेंडा पहले तैयार करेंगे और हम लोग हर क्षेत्र में काम करेंगे।
आ, हम लोग रोजगार के क्षेत्र में हो सकता है कभी हम लोग व्यवसाय को बढ़ाने, बढ़ावा देने के लिए हम लोग रोजगार मेला का भी हम लोग आयोजन करें। हमारे लोग ग्रामीण क्षेत्रों में कई तरह के छोटे छोटे व्यवसाय जो कर सकते हैं उनको हम लोग प्रेरित भी करेंगे। जो लोग आज वर्तमान समय में हम लोग देखते हैं कि शिक्षा और रोजगार को छोड़ के महिलाएं काम करने के के लिए आ रही है, पुरुष घर पे बैठा है और आज नशा के क्षेत्र में जा रहा है, तो नशा मुक्ति को की ओर भी हम लोग जाएंगे और लोगों को प्रेरित करेंगे कि आप जो नशा, जो शराब बेच रहे हैं उसको छोड़ के आप व्यवसाय करें। आज ये देश में अगर व्यवसाय नहीं होता तो देश का विकास भी नहीं हो पाएगा। आज बड़ी बड़ी कंपनियां व्यवसाय ही कर रही हैं, बड़ा बड़ा चीज़ को बना रही है, चाहे छोटे चीज़, छोटे व्यवसाय भी हैं। आज कई लोग ऐसे हैं जो एक मिसाल कायम कर दिए, एक छोटे सा बिजनेस चना बेच के, कोई फुचका बेच रहा है, कोई ठेला खुमचा लगा रहा है, कोई सब्जी बेच रहा है, कोई कई तरह का बड़ी दुकानों में कोई कपड़ा का व्यवसाय कर रहा है। तो हम लोग भी चाहेंगे कि आज ये झारखंड प्रदेश, मुझे लगता है कि इसे आदिवासी बहुल राज्य के नाम से इसे अलग किया गया है और आज विकास के नाम से हमारे लोगों ने जमीन भी दिया है, लेकिन आज वो विकास में भागीदार नहीं बने। तो हम लोग चाहते हैं समिति के माध्यम से वो विकास का भागीदार बने और हर क्षेत्र में, मैं तो बार बार अपने कई मंचों पे अपने भाषण में मैं संबोधित करता हूँ, कहता हूँ कि आप की पहचान जल जंगल जमीन से है और आप जमीन को बेच रहे हैं जो पुरखों ने हमें विरासत में दिया है, जो उनकी व्यवस्था थी उसे हमें संचालित करनी थी, जिसे आज हम बेचने का काम कर रहे हैं। आज कई तरह के सरकार रिंग रोड बना रही है, तो रिंग रोड के किनारे किनारे जो जमीन है उसको भी हमारे लोग बेच रहे हैं। तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि आप उस जमीन को बचाएं, आप उस क्षेत्र में अपना मालिकाना हक रखें और जब ही जब आपके पास मालिकाना हक कब रहेगा आपके पास कि आप उस जमीन पे अपना एक मॉल बनाए, एक दुकान बनाए। अगर आपके जरूरी है ना तो आप छोटे से जमीन पीछे से बेचे, आप रोड में आइए, आप रोड में व्यवसाय करिए ताकि आपका मालिकाना हक भी बचा रहेगा। आज हम लोग जैसे बोलते हैं ना कि झारखंड राज्य अलग हुआ, झारखंड राज्य के पास बहुत सा खनिज संपदा है और यहाँ के लोग फिर भी गरीब हैं, उनको फिर भी रोजगार नहीं मिल रहा है। अर्थात हम कहेंगे कि हमारे पास, हमारे लोगों के पास इकोनॉमिक पावर नहीं है, अर्थ का व्यवस्था नहीं है, तो इसको हम लोग कैसे मजबूत करेंगे, इस पे भी केंद्रीय सरना समिति भारत काम करेगा।
भीड़ होती है आपकी किसी भी सभा में, तो वो भीड़ आदिवासियों की क्या भेड़ बकरी की तरह ही रहेगी, या उस भीड़ में जो छुपी हुई प्रतिभाएं हैं, युवा भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, कोई खिलाड़ी है, कोई पढ़ाई में आगे है, कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम में आगे है, जो प्रतिभा है उसको कैसे खोज के निकालेंगे और उसे तराशेंगे?
आ, सबसे पहले मैं तो यही कहना चाहूँगा, ये झारखंड राज्य में भी प्रतिभा की कमी नहीं है। हम लोगों ने पूर्व में कई ऐसे खिलाड़ी जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर में, जैसे मैं कहना चाहूँगा, नाम लेना चाहूँगा, अष्टम उरांव, जो गुमला जिला से बिलोंग करती है और उनको under seventeen FIFA world cup में एक कैप्टनशिप उसको दिया गया और उसके नेतृत्व में टीम खेली। और जब वो लोग खेल के बाद में रांची आ रहे थे, उस समय हम लोगों ने उसका हौसला बढ़ाने के लिए, उसका मनोबल बढ़ाने के लिए, वो लोग हार के आ रही थी, लेकिन हम लोग जानते हैं खेल है, उसमें हार जीत होगा, उसको मनोबल को बढ़ाने के लिए हम लोग एयरपोर्ट गए करीब डेढ़ दो सौ की संख्या में, और हम लोग जब उनको रिसीव करने के लिए गए तो उनकी आंखों में आंसू आ गई। तो हम लोग चाहते हैं कि चाहे खेल का क्षेत्र में हो, चाहे ब्यूटिशियन का क्षेत्र में हो, चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो, इसको हम लोग उसकी हर क्षेत्र का कला को हम लोग निखारने के लिए हम लोग समिति से मदद भी करेंगे और उनको बढ़ावा देंगे कि आप जिस क्षेत्र में हैं, अगर आप एजुकेशन के क्षेत्र में हैं तो एजुकेशन के क्षेत्र में आप बड़ी पढ़ाई करिए, बड़ा क्षेत्र में जाइए, आप पीएचडी करिए, डिप्लोमा करिए, जो भी करना है, लेकिन पढ़ाई करके एक अच्छा मुकाम आप पाइए। और अगर खेल में है, आप छोटे स्तर से खेल में हैं तो उसको बड़े स्तर में लाइए। आप अगर नीचे प्रखंड में हैं तो प्रखंड से जिला होते हुए आप राष्ट्रीय से अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक जाइए। इसकी हम लोग शुभकामना भी देते हैं, इस ओर हम लोग पहल करेंगे, अपने लोगों को प्रेरित करेंगे। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि झारखंड से कई ऐसे खेल के क्षेत्र में हॉकी खिलाड़ी हो, फुटबॉल खिलाड़ी हो, आज इसी झारखंड में एक ऐसा कैप्टन पैदा हुआ क्रिकेट का, एक महान खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी, जिसे आज पूरा विश्व जानता है। उसी तरह मैं चाहूँगा कि वैसे कई महेंद्र सिंह धोनी पैदा हो, वैसे कई <clears throat> एक तीरंदाज है, मैं नाम भूल रहा हूँ, वैसे कई तीरंदाज पैदा हो, कई फुटबॉल अष्टम उरांव बने, ताकि झारखंड का नाम रोशन हो और जो हमारा आदिवासी समाज है इसको एक प्रेरणा मिले कि हम भी इस क्षेत्र में आगे जाएं।
धर्म अलग है, सामाजिक जिम्मेवारी अलग है, तो धर्म को लेकर किस तरह से आगे बढ़ेंगे अपने समाज के बीच में, चूंकि सरना धर्म मानते हैं आप लोग और सामाजिक जिम्मेवारी अलग है, तो दोनों को किस तरह से बैलेंस करेंगे और कैसे लोगों तक पहुंचेंगे?
बिल्कुल, हम लोग सरना धर्मावलंबी हैं और हमारे पुरखों ने इसे शुरू से इस मांग को रखते आए हैं और इसीलिए आदिवासी समाज शुरू से प्रकृति पूजक रहा है और इसे प्रकृति का रक्षक भी कहा गया है, जल जंगल जमीन की रक्षक भी कहा गया है। और कई ऐसे विद्वानों के द्वारा कहा गया है कि अगर आज के समय में कोई पर्यावरण में संतुलन बनाने वाला है तो आदिवासी है। और मैं कहना चाहूँगा, आज हम लोग भी जब यहाँ आंदोलन शुरू किए सरना धर्म कोड का, <coughs> हम लोगों ने एक नारा दिया था कि सड़क से लेकर सदन तक और झारखंड से लेकर दिल्ली तक आंदोलन करेंगे। <coughs> लेकिन कहीं ना कहीं आज हमें ऐसा अभी तक नहीं एहसास हुआ है कि सरकार के द्वारा धर्म कोड दिया जा सकता है। हम लोग प्रयास कर रहे हैं। आज हम लोग जिस देश में निवास करते हैं, आज हमें कहा गया है कि आदिवासी ही इस देश के पहले नागरिक हैं। और आज यहाँ जो भी लोग हैं, कहीं से आए, आज उनको धर्म कोड दिया गया, आज हमें धर्म कोड से वंचित किया गया है, लेकिन फिर भी हमारी सरकार से कोई नाराज़गी नहीं है। हो सकता है उनके मन में, उनके विचार में सरकार का कोई नीति होगा, कोई मानदंड होगा, कोई पैमाना होगा, हो सकता है उसमें हम पीछे होंगे। वो जब भी तय होगा तो हमें सरकार ज़रूर धर्म कोड देगी। और आज हम लोग एक मजबूत आधार के साथ में गए हैं, क्योंकि हमारे लोग पहले जनगणना का कॉलम था, उसमें लिखा करते थे, लेकिन उस समय में इतनी बड़ी जागरूकता नहीं थी। कुछ लोग अन्य अन्य धर्म लिख दिए, कुछ लोग उरांव थे तो उरांव धर्म लिख दिए, कुछ लोग मुंडा थे तो मुंडा धर्म लिख दिए। इस तरह पूरे देश में अगर हम देखेंगे तो करीबन 700 से ऊपर जनजातियां हैं जो आदिवासी हैं, लेकिन अन्य अन्य धर्म को मानते हैं। लेकिन झारखंड प्रदेश एक ऐसा प्रदेश रहा जो धार्मिक जागरूकता को बढ़ाया है और सरना धर्म मानने वाले लोगों की जो संख्या है वो हम लोगों ने 2011 में दिखाने का काम किया है, जो देश के 21 राज्यों में हम लोगों ने उनचास लाख संतावन हज़ार चार सौ सड़सठ अंकित किया है, जो कि इस देश में अंतिम समय में जिन्हें धर्म कोड दी गई, जैन धर्म कोड, उससे कहीं ज़्यादा है। और आज मुझे लगता है कि हमारी जनसंख्या पूरे देश में करीबन माने चौदह करोड़ एबव है। फिर भी हमारे लोग इस समय में कई लोग अन्य अन्य धर्मों में धर्मांतरित हो गए। मैं मानता हूं कि दो से चार करोड़ लोग आज अन्य अन्य धर्म में धर्मांतरित हुए हैं, लेकिन उन बचे हुए तमाम बारह तेरह करोड़ जो जनसंख्या है उनकी मान सम्मान और आत्मसम्मान के लिए आज हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं। और निश्चित रूप से हम लोग हर समय ये बात को सरकार तक पहुंचाने का काम करेंगे कि हम प्रकृति पूजक हैं, सरना धर्म को मानते हैं, हमें सरना धर्म को दिया जाए। और जहां तक समाज की बात है तो समाज की जितनी व्यवस्थाएं हैं, जितनी परंपरा है, जितनी संस्कृति है, जितनी धरोहर है और जितना पर्व त्यौहार है, इसको हम लोग हमेशा बचाने का काम करेंगे और ये कोशिश करेंगे कि ये पीढ़ी दर पीढ़ी संचालित हो और समाज में कैसे एकजुटता हो और समाज कैसे विकास की ओर बढ़े, समाज कैसे एक समाज को एक कैसे नया आयाम मिले, इस पे हम लोग काम करेंगे।
नारायण उरांव जी जो है, जो शख्सियत हैं, जो व्यक्ति हैं, वो धर्म, समाज, आदिवासियत की ही लड़ाई लड़ेंगे या फिर राजनीति में भी आने की सोच रहे हैं?
आ, मैं इस बात को क्लियर करना चाहूँगा कि नारायण उरांव ने अभी तक राजनीति में जाने का सोचा नहीं है। ये समाज के लिए जो जिम्मेवारी समाज से दी गई है उसी क्षेत्र में नारायण उरांव काम करेगा। ये मैं आपके माध्यम से लोगों को, हमारे लोगों को बताना चाहूँगा। बहुत लोग संशय में रहते हैं कि कई जगह मैं जब मीटिंग करने जाता हूँ तो कई लोगों को लगता होगा कि ये मीटिंग कर रहे हैं, ये चुनाव की तैयारी है, लेकिन बिल्कुल ऐसा नहीं है। मैं हमेशा समाज के लोगों से उठता हूँ, बैठता हूँ, मीटिंग करता हूँ और वहाँ समाज की बात करता हूँ, कैसे हमारा समाज शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ेगा, कैसे लोग नौकरी के क्षेत्र में जाएंगे, कैसे लोग व्यवसाय करेंगे, इस क्षेत्र में मैं बात करता हूँ। राजनीति की अपनी जगह है, जिनको राजनीति करनी है वो राजनीति करेंगे, लेकिन मैं राजनीति से दूर नहीं हूँ। जिस तरह से समाज का एक मैं व्यक्ति हूँ, उसी तरह जब जब ज़रूरत पड़ेगी तो समाज का अगर निर्णय होगा तो उसमें हम लोग विचार करेंगे, लेकिन अभी हमारी कोई मंशा नहीं है कि मैं राजनीति में जाऊँ।
झारखंड में आपकी गतिविधियां हैं, तो झारखंड के अलावे देश भर में अन्य राज्य हैं, हर जगह आदिवासी समाज के लोग रहते हैं। झारखंड के लोग भी जो हैं कि वहां पर जाकर काम कर रहे हैं, वहीं बस भी गए हैं। तो ऐसे राज्यों में भी उड़ीसा हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, आसाम हो गया, भूटान में भी लोग हैं, अंडमान में लोग हैं, कई राज्यों में हैं, बंगाल में हैं। तो क्या ऐसी जगहों पे आपकी गतिविधियां होंगी, उनके बीच भी पहुंचेंगे धर्म और समाज की बातों को लेकर?
बिल्कुल, मैं जिस सोच से आज इस समिति में कदम रखा हूँ और जो हमारे पुरखे इस समिति को जिस सोच से बनाए थे, उसी सोच के तहत मैं पूरा देश में समिति को भी लाने का काम करूंगा और समिति की गतिविधि पूरी देश में होगी और धर्म और समाज को मैं एक साथ में लेकर चलने का काम करूंगा।
नारायण उरांव जी को अगर कुछ कहना है कि केंद्रीय सरना समिति भारत से जुड़े, तो आप क्या कहना चाहेंगे उन तमाम लोगों को, अपने समाज के लोगों को, कि वो आपसे जुड़े?
आ, मैं सभी लोगों को कहूँगा कि अगर एक समूह होता है और एक बड़ा टीम होता है तो उसका काम करने का तरीका और जो गति होता है वो बड़ा होता है। इसलिए मैं केंद्रीय सरना समिति भारत के माध्यम से तमाम सरना आदिवासियों को कहना चाहूँगा कि आप पूरे देश से जुड़े समिति से, चूँकि मैं समिति में पुनर्गठन जब हुई है तो मैं कभी भी ये नहीं सोचा हूँ कि इसमें सिर्फ उरांव रहे। हमारी सोच है कि देश की सारी जनजातियाँ जितना भी है, अभी मैं तत्काल में प्रयास किया हूँ कि इसमें हमारे समाज के जो झारखंड की जनजातियाँ हैं, गोंडी जनजाति है, आपका लोहरा समाज है, चीक बड़ाइक है, आपका महली है, मैं बेदिया समाज है, बत्तीस जनजाति से मैं प्रयास करूंगा कि समिति में सभी लोग पदाधिकारी रहें, सबका योगदान रहे, ताकि हम सभी जनजातियों के बीच में समाज और धर्म का सामंजस्य बना सके, आपसी भाईचारा बना सके और इसी के साथ में हम आगे बढ़ने का काम कर सकें।
आपकी टीम में युवाओं की कोई जगह है? युवतियां, युवाओं को जिन्हें आप प्रशिक्षित कर सके और उनकी भी भागीदारी को सुनिश्चित कर सके?
बिल्कुल, हम हमारे जो संगठन है उसमें युवाओं का जगह है और इसमें कभी भी मैं ये नहीं चाहूँगा कि इसमें सिर्फ युवा हो, इसमें युवतियाँ भी हो, लड़का हो, लड़की हो, हमारे महिला पुरुष सभी लोग हो। क्योंकि हमने ये तय किया है और हमारी जो टीम है इसमें यही तय हुआ है कि हम लोग इसका तीन विंग बना रहे हैं, जिसमें एक विंग शिक्षा और धर्म में काम करेगा, रोजगार में काम करेगा, एक विंग से आंदोलन होगा और तीसरा विंग होगा जो हम लोग एक सेना के रूप में बना रहे हैं, उसका हम लोगों ने नाम भी दिया है, जिसका नाम हम लोगों ने रखा है सिद्धू कानू वीर बुधु भगत बिरसा सेना, जो हम लोग पूरा पहले झारखंड को टारगेट करेंगे, अन्य राज्यों में भी हम लोग इस सेना का गठन करेंगे।
Tribal India TV से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, जोहार।
जोहार।
सब्सक्राइब कीजिए Tribal India TV को और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन कीजिए। धन्यवाद। धन्यवाद।